नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। अगर आप सिर से लेकर के पैर तक के हर रोग को ख़त्म करना चाहते हैं जड़ से बिल्कुल, तो आज आपको बता रही हैं एक ऐसी औषधि जो आपके हर तरह के रोग को जड़ से ख़त्म कर देगी। अगर रोज़ाना सुबह खाली पेट मात्र पाँच पत्तियां आप ये खा लेते हैं तो आपके शरीर में कोई भी बीमारी नहीं रहेगी, चाहे वो लीवर की दिक्कत हो, पेट दर्द की दिक्कत हो, किडनी से जुड़ी हुई परेशानी हो, आंतों से जुड़ी हुई परेशानी हो, जोड़ों के दर्द की दिक्कत हो, साइटिका का प्रॉब्लम हो, गैस एसिडिटी अपच की प्रॉब्लम हो, मतलब पेट से जुड़ी, हार्ट से जुड़ी किसी भी तरह की कोई भी बीमारी नहीं रहेगी। क्योंकि ये जो औषधि है ये सिर से लेकर के पैर तक के हर नस को खोलने का काम करती है और साथ ही साथ आपके हर तरह के रोग को जड़ से ख़त्म करती है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं आज की औषधि। आज हम जिस औषधि के बारे में बात कर रहे हैं वो है सहजन का पेड़। ये काफ़ी बड़ा होता है, आप सामने देख सकते हैं, बहुत बड़ा पेड़ हो जाता है इसका और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। इस पर फूल भी काफ़ी अच्छा खिलता है। इस पर जो फली लगती है उससे जो है बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई जाती हैं। अगर रोज़ाना सुबह खाली पेट आप इसकी जो है मात्र चार से पाँच पत्तियां सुबह खाली पेट चबाकर खा लेते हैं तो आपके शरीर में कभी भी विटामिन ए की कमी नहीं होगी, विटामिन सी की कमी नहीं होगी, विटामिन ई की कमी नहीं होगी, प्रोटीन की कमी नहीं होगी, विटामिन बी सिक्स की कमी नहीं होगी, आयरन की कभी कमी नहीं होगी, मैग्नीशियम की कभी कमी नहीं होगी, पोटेशियम की कमी नहीं होगी, जिंक की कमी नहीं होगी, शरीर में किसी भी तरह का संक्रमण नहीं होगा और कभी भी डायबिटीज़ नहीं होगा। ये अकेला पौधा आपके शरीर के लिए किसी चमत्कार से कम नहीं है। ये अगर आप इसका इस्तेमाल सही तरीके से करें तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। सर से लेकर के पैर तक की हर नस को खोलकर आपके शरीर को पहले से ज़्यादा बेहतर बनाता है। तो इसकी पत्तियों का आपने इस्तेमाल करना है। पत्तियाँ कैसे यूज़ करनी है कई तरीके मैं आपको बताऊँगी, जो आपको सूट करता है, जिस तरीके से आप ले सकते हैं उस तरीके से आप यूज़ करें। पहला तरीका है इसकी ताज़ी पत्तियां आप जो है चार पाँच सुबह खाली पेट अच्छे से चबा कर खा लें तो आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा, कोई बीमारी नहीं होगी किसी भी तरीके की। साथ ही साथ सबसे अच्छा फ़ायदा इसका ये भी मिलता है कि जब आप चबा कर खाते हैं तो दांतों के रोग भी नहीं होते हैं। इसी के साथ साथ मुंह की लार के साथ जाता है तो और भी कई सारी बीमारियां जो पेट में पनप रही होती हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं। अगर आपके आसपास में सहजन का पेड़ है, आपने पहचान कर ली है, तो आप इसकी पत्तियां ताज़ी खाएंगे तो आपको फ़ायदा रहेगा। सभी लोग खा सकते हैं, किसी को कोई नुकसान नहीं करेंगी, सिर्फ उनको नहीं खानी है जो प्रेगनेंसी में है, महिलाएं या बच्चे को दूध पिला रही हैं, बाकी सभी के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके की।
दूसरा तरीका है, आप इन पत्तियों को तोड़कर अपने घर ले आइए, अच्छे से धुलकर साफ़ कीजिए बढ़िया तरीके से, इनमें बिल्कुल भी मिट्टी नहीं होनी चाहिए। इसकी पत्तियाँ कैसी दिखती हैं मैं बिल्कुल पास से आपको दिखा रही हूँ ताकि आप पहचान कर सकें। इतना अद्भुत पौधा है ये कि इस समय पर अगर आप इसको यूज़ करेंगे, इस समय से मेरा मतलब है कि इस समय जब हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी खाते हैं जो कि मिलावट से भरपूर होती हैं और उसका बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हमारी बॉडी पर पड़ता है, तो उन सब से बचने के लिए अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके शरीर को बेहद फ़ायदे मिलते हैं। शरीर का ऐसा कोई भी हिस्सा नहीं है जिस पर ये काम ना करता हो, चाहे स्किन हो, बाल हो, आपका हार्ट हो, पेट हो, हड्डियाँ हो, सब पर ये काम करता है। तो आपने करना क्या है, पहला तरीका है कि चबाकर खाएं। दूसरा तरीका मैं आपको बता रही हूँ, आप क्या करें, अच्छे से पत्तियों को धुलकर साफ़ कर लें। उसके बाद इस तरह की कोई भी छन्नी ले लें। ये देख सकते हैं आप, इसमें चावल छानने का काम होता है जिसमें ये ले सकते हैं, या फिर ये भी नहीं है कोई बात नहीं, आप कोई सूती कपड़ा ले सकते हैं। मैं इसी के ऊपर सूती कपड़ा लगा रही हूँ, पतला कपड़ा लेना है आपने। और आप क्या करें, इन पत्तियों को इसके ऊपर डाल दें, अच्छे से धुलकर साफ करके आप जो है निचोड़ कर हल्के हल्के हाथ से पानी झाड़ दें। उसके बाद इसके ऊपर रख दीजिए, फैला कर रखनी है और आपने इनको छाया में सुखाना है। इस बात का ध्यान रखें, धूप में बिल्कुल नहीं सुखाएंगे, छाया में सुखाना है। छाया में ही ये पत्तियां मात्र एक से दो दिन में बिल्कुल अच्छे से सूख जाती हैं। जो मोटी वाली डंडियां होती हैं ना, उन्हें आपने यूज़ नहीं करना है, उन्हें तोड़कर अलग कर दें। बारीक जो पत्तियों के साथ जुड़ी हुई डंडियां हैं उन्हें अगर आप इसमें जुड़े रहने देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, तो भी सूख जाती हैं। अब आपने क्या करना है, इन्हें छाया में रख दें किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर हवा तो आती हो लेकिन धूप ना आती हो बिल्कुल भी। हवा लगनी ज़रूरी है, ऐसा ना करें कि किसी ऐसी जगह रख दें जहाँ हवा ना आती हो, नहीं तो पत्तियाँ फिर गल जाएंगी क्योंकि पानी सूखेगा नहीं इनका बिल्कुल भी। पहले आप क्या करें, जब पानी सोख लें पत्तियां अच्छे से, कपड़े के ऊपर पानी आ जाए तो कपड़ा फिर हटा दीजिए और इसी तरीके से छन्नी पर छोड़ दीजिए। अगर आपके पास छन्नी नहीं है कोई बात नहीं, आप किसी सूती कपड़े पर इसको सुखा लीजिए। बस इस बात का ध्यान रखना है कि वहाँ हवा ज़रूर आती हो, धूप बिल्कुल ना आती हो। अभी इस समय पर बहुत गर्मी पड़ रही है तो आप देख सकते हैं मैंने इन्हें सुखा लिया है और मात्र डेढ़ दिन के अंदर ये पत्तियां अच्छे से सूख गई हैं, काफ़ी ज़्यादा बिल्कुल बढ़िया तरीके से सूख गई हैं। आप जो है इन्हें बहुत आराम से यूज़ कर सकते हैं, ये आपके यूज़ करने के लिए तैयार है। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही कांच के जार में भरकर स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होंगी। आप किसी भी चीज़ के अंदर, चाहे आटे के अंदर इसको जो है गूंथ लें, या फिर आप चाहें तो किसी सब्ज़ी में डाल लें, आप चाहें तो सेक में डाल लें, आप चाहें तो सब्ज़ी की कोई भी ग्रेवी बनाई है और मसाला पीस रहे हैं उसमें आप थोड़ी सी पत्तियाँ डाल लें, तो हर तरीके से इसको यूज़ किया जा सकता है। तो अब मैं आपको बताऊंगी एक और तरीका जिससे आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, इनको एक खरल में डाल लीजिए, सारी पत्तियों को, सूखी हुई हैं तो बहुत आसानी से पिस जाएंगी। इन्हें आपने मिक्सी में नहीं पीसना है, इस बात का ध्यान रखें। बहुत आसानी से पीस जाएंगी, हाथ से पीसेंगे, क्योंकि अगर हाथ से इस तरीके से ज़ोर से दबाएंगे भी ना तो भी क्रश हो जाती हैं, इतने अच्छे से सूख जाती हैं। और छाया में सुखाने का ये फ़ायदा है, इनके पोषक तत्व बिल्कुल कम नहीं होते हैं। आप देख सकते हैं ग्रीन कलर एकदम बरकरार है, वैसे का वैसा ही जैसा हमने पहले देखा था। थोड़ा बहुत तो चेंज आता है जब सूखता है, लेकिन बाकी जो है आप देख सकते हैं अच्छे से ग्रीन कलर है, लेकिन धूप में सुखाएंगे तो पत्तियाँ फिर काली पड़ जाती हैं।
खरल से आपने अच्छे से इन्हें रगड़ रगड़ कर कूट लेना है बढ़िया तरीके से, बिल्कुल आराम से जो है इनका पाउडर बन जाता है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने इन्हें कूट लिया है। अब आपने क्या करना है, एक कोई भी कटोरी ले लीजिए और छन्नी ले लीजिए और इन्हें छान लीजिए। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी स्टोर कर सकते हैं, दरदरी हो गई हैं, आप किसी भी चीज़ में डालकर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसका पाउडर स्टोर करना चाहते हैं तो मैं आपको पाउडर बनाने का तरीका भी बता रही हूँ। कोई भी छलनी ले लीजिए और उसके ऊपर इस तरीके से आप सारा पाउडर डाल दीजिए और अच्छे से छान लीजिए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया प्योर एकदम ग्रीन कलर आया है। बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ मैं आपको, बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं हुआ है। छाँव में सुखाने का यही फ़ायदा है, ना तो कलर चेंज होता है और ना ही इसके गुण जो है वो कम होते हैं। तो बढ़िया तरीके से छान कर पाउडर तैयार कर लेंगे। जो भी दरदरा हिस्सा रह गया आप चाहें तो दोबारा से कूट लें या फिर चाहें तो ऐसे ही स्टोर कर सकते हैं। मैं इसे ऐसे ही स्टोर करूँगी क्योंकि सेक वगैरह में तो ऐसे ही डल जाएगा तो आराम से मिक्स हो जाता है। तो नीचे हमारा पाउडर बनकर तैयार हो गया है। मैंने कम मात्रा में चीज़ें बनाई हैं, आप चाहें तो ज़्यादा बनाकर भी स्टोर कर सकते हैं। एक महीने का एक साथ बनाकर रख सकते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आप इसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। स्टोर करने का तरीका ये है, कांच की शीशी में भर के रख के रखेंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा एक महीने तक। और आप इसे यूज़ कर सकते हैं एक चौथाई चम्मच रोज़ाना आप इसे ले सकते हैं पानी के साथ, सुबह खाली पेट ले सकते हैं, ब्रेकफास्ट करने के एक से डेढ़ घंटे के बाद भी ले सकते हैं। और अगर आप इसे रोज़ाना अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो कभी भी आपके बाल नहीं झड़ेंगे, चेहरे पर झुर्रियाँ या झाइयाँ नहीं आएंगी, आँखों की रोशनी कमज़ोर नहीं होगी, गला आपका बिल्कुल ठीक रहेगा, कफ की समस्या आपको नहीं रहेगी बिल्कुल भी, आपका हार्ट एकदम स्वस्थ रहेगा, कभी भी हार्ट ब्लॉकेज नहीं होगा, किडनी से जुड़ी हुई बीमारियां तो बिल्कुल भी नहीं होंगी। किडनी और लीवर के लिए तो एकदम रामबाण औषधि है ये। आंतों में जमा गंदगी को भी बाहर निकालने का काम करती है। इसी के साथ कभी भी कब्जियत की दिक्कत नहीं होगी, बवासीर आपको कभी नहीं होगी, साथ में आपको कभी भी डायबिटीज़ नहीं होगा अगर आप इसको जो है लगातार लेते रहेंगे। बस ध्यान रखना एक चौथाई चम्मच ही लेना है, इससे ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल ना करें क्योंकि तासीर में गर्म होता है, तो ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो फिर आपको नुकसान कर सकता है। तो जिन लोगों को खाली पेट कोई ऐसी चीज़ सूट नहीं करती जो गर्म चीज़ होती है, वो ब्रेकफास्ट करने के डेढ़ से दो घंटे के बाद आप इसे ले सकते हैं पानी के साथ में, नॉर्मल पानी के साथ एक चौथाई चम्मच। अगर आप जो है ब्रेकफास्ट में लेना चाहते हैं तो आप इसे किसी सेक में ऐड कर सकते हैं एक चौथाई चम्मच इसको, या फिर आप चाहें तो अपने आटे में डालकर गूंथ कर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आटा मतलब मान लीजिए कि आपका एक छोटी कटोरी आटा है तो उसमें आप आधा चम्मच ये पाउडर डाल सकते हैं, जिससे कि लगभग नॉर्मली आठ से छः रोटियां बन जाती हैं। इतना अगर आटा है तो आधी चम्मच आप इसमें पाउडर डाल सकते हैं। दाल में डाल करके यूज़ कर सकते हैं, सैलड के ऊपर डाल करके खा सकते हैं। इसको खाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, काम की लगी है, तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा सभी के साथ, क्योंकि बिल्कुल फ्री की औषधि है और बहुत ही अद्भुत है। फिर मिलेंगे किसी नई रेमेडी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.